अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Mathematics Outlet dot com. मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और कैलकुलस वन की सीरीज़ में आज एक मरतबा फिर हम फंक्शन की प्रीसाइज डेफिनेशन है उसकी एग्जांपल करेंगे और आज हम Piecewise Function को डिस्कस करेंगे। ठीक है, लास्ट लेक्चर भी अगर आपने देखा हो तो उसमें हमने किसी भी गिवन epsilon के लिए delta फाइंड आउट किया था। ठीक है, आज वंस अगेन वही काम करेंगे, लेकिन आज हम फंक्शन जो है वो पीस वाइज ले रहे हैं। उससे पहले हम ज़रा अपनी डेफिनेशन को वंस अगेन क्विकली रिकॉल कर लेते हैं। Let's say we have a function f of x which is defined on an open interval about c. C जिस पर आपने लिमिट वैल्यूएट करनी है उसको कंटेन करने वाला एक ओपन इंटरवल होना चाहिए जिस पर आपका फंक्शन डिफाइन हो। लेट्स से ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये पॉइंट सी है। ठीक है, और फंक्शन के लिए लिखा हुआ है कि फंक्शन इस ओपन इंटरवल पर, लेट्स से ये ओपन इंटरवल है सी को जो कंटेन कर रहा है ना, तो इस ओपन इंटरवल पर फंक्शन डिफाइन होना चाहिए except possibly at c itself. C पर अगर फंक्शन डिफाइन नहीं भी है तो भी कोई मसला नहीं है। ठीक है, लेकिन इस ओपन इंटरवल के अंदर लाजमी डिफाइन होना चाहिए। मसलन अब ये आपका फंक्शन है, सी पर भी डिफाइन है, ओपन इंटरवल पर भी डिफाइन है, तो दैट्स गुड। लेकिन अगर चलें इसको मैं सी पर जो है वो हम होल ले लेते हैं, तो अब ये सी पर डिफाइन नहीं है और इसको कंटेन करने वाला जो ओपन इंटरवल है उस पर डिफाइन है, तो अब भी काम चलेगा। ठीक है, लिमिट के लिए जिस पॉइंट पर आपने लिमिट वैल्यूएट करनी होती है फंक्शन का, उस पॉइंट पर डिफाइन होना लाजमी नहीं होता। ओके, सो देन हम कहेंगे कि the limit of f of x, ये जो फंक्शन है इसकी limit when x approaches c, जब हम इस पॉइंट सी को अप्रोच कर रहे हैं, इज़ द नंबर एल। ठीक है, यानी इसको अप्रोच करते वक्त ये जो आपका नंबर आ रहा है फंक्शन के ऊपर वो एल आ रहा है। ठीक है, फंक्शन यानी आपका सादा ज़ुबान में यूँ समझे कि एल की तरफ जा रहा है, जैसे जैसे आप सी के करीब होते जा रहे हैं ना। इस चीज़ को लिखने का तरीकाकार ये है, ऑलरेडी देख चुके हैं। अच्छा, ये कब एल होगा? अब आगे आती है proper definition. If for every epsilon greater than zero, यानी epsilon हमारे पास एक रियल नंबर है, आप कोई भी रियल नंबर लें विच इज़ जो कि ग्रेटर देन होना चाहिए ज़ीरो से, डजेंट मैटर वो कितना छोटा हो, उसके लिए आपको एक delta which is again a real number, a positive real number, delta मिलेगा such that, such that f of x minus L, absolute value, इसका मतलब है कि एफ ऑफ एक्स का डिस्टेंस एल के साथ, ठीक है, लेस देन होगा epsilon से व्हेन एवर। कब लेस देन होगा? व्हेन एवर आपके पास एक्स और सी का डिस्टेंस लेस देन होगा delta से। ये इसकी डेफिनेशन है। तो इसमें एक और चीज़ भी नोट करने वाली ये है, पहले भी बता चुका हूँ, देखिए ना लिखा हुआ है for every epsilon there exist a delta, तो इसका मतलब है कि delta बेसिकली epsilon पर डिपेंड कर रहा है।
Delta क्या कर रहा है? Epsilon पर डिपेंड कर रहा है। आप epsilon कोई भी पिक करें उसके लिए आपको delta मिल जाएगा। यूनिक ऑफ कोर्स नहीं होगा, एक से ज़्यादा होंगे, लेकिन एटलीस्ट एक ज़रूर मिल जाएगा। ठीक है, तो इसमें आमतौर पर सवाल यही आते हैं कि आपको epsilon गिवन होता है, आपने उस epsilon के लिए delta फाइंड आउट करना होता है। ठीक हो गया। आज भी हम यही काम करेंगे और आज हमने ये काम करना है एक piecewise function के साथ। अच्छा, इसमें एक और चीज़, एक और चीज़ नोट करें कि लास्ट लेक्चर में हमने एक पर्टिकुलर केस किया था। यूँ समझिए कि लास्ट लेक्चर में हम epsilon को कोई नंबर फिक्स करते थे, उसके लिए हम delta को एवेल्यूएट करते थे। आज हम epsilon को फिक्स नहीं करेंगे, हम एक जनरल फार्मूला आपको दे देंगे, आप उसमें epsilon जो भी वैल्यू पुट करें उसके मुताबिक आपके पास delta आ जाएगा। ठीक है, यानी हम एक जनरल केस करने लगे हैं। फंक्शन हमारे पास है limit x goes to two, f of x is equal to four, यानी आप में c जो है इस केस में वो टू है, l की वैल्यू फोर है और जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह से डिफाइन हुआ है। X is, uh, f of x is equal to x square when x is not equal to two. ठीक है, दूसरा पीस ये है कि f of x is equal to one when x is equal to two. तो ये इसको मैंने थोड़ा ज़रा ग्राफिकली यहाँ पर रिप्रेजेंट किया हुआ है कि this point is two, two पर ज़रा ऊपर देखें, टू पर ये एक्स स्क्वायर का जो ग्राफ जो आपको पैराबोला नज़र आ रहा है टू के लिए डिफाइन नहीं है, इसलिए यहाँ पर मैंने होल लगा दिया। ठीक है, लेकिन टू के केस में ये देखें ज़रा वैल्यू फंक्शन की वन आ रही है, तो ये आपके पास फंक्शन है। चलें इसका कलर मैं ज़रा सेम कर देता हूँ, this one. ठीक हो गया, टू पर आपके पास फंक्शन की वैल्यू वन आ रही है, अदर देन टू आपके पास फंक्शन डिफाइन है एक्स स्क्वायर। तो आपने बेसिकली हमें इसमें करना क्या है, वही डेफिनेशन अप्लाई करनी है जो भी हम ऊपर पढ़ के आए हैं। मैं आपके सामने एक मरतबा फिर लिख देता हूँ। डेफिनेशन हमारे पास जो है वो ये है कि आपने बेसिकली शो करना है f of x minus four, इसकी absolute value this is less than epsilon whenever. अच्छा, इस केस में एल की जगह पर मैं डायरेक्टली फोर लिख दिया ना, क्योंकि एल हमारा फोर है। Whenever x minus two absolute value यानी distance from x to two is less than delta. ठीक हो गया, सी की जगह पर मैंने ये टू लिख दिया है। अच्छा, लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि इसको करने के दो स्टेप्स हैं, सिंपल। वेल सो स्टेप वन में आपने क्या करना होता है, बेसिकली स्टेप वन में हमें एक इंटरवल चाहिए होता है, इस टू को कंटेन करने वाला एक ओपन इंटरवल चाहिए होता है। ठीक है, जिस ओपन इंटरवल के लिए आपकी इनक्वालिटी सेटिस्फाई करे। तो ये इनक्वालिटी जो आपको नज़र आ रही है ना, f of x minus four is less than epsilon, हमने इसको फर्स्ट स्टेप में सोल्व करना है to find an open interval containing this point two.
ठीक हो गया। तो देखें अब आपके पास फंक्शन जो है ना इसके दो पीसेस हैं, एक्स स्क्वायर है when x is not equal to two, f of x is equal to one, ये कांस्टेंट फंक्शन है, ठीक है। तो अगर आप इसको वन पुट करते हैं तो आपके पास ऑफ कोर्स एक्स की वैल्यू नहीं आएगी। तो इसके लिए हमें फिर for c x is not equal to two x square को हमें यहाँ पर पुट करना पड़ेगा, which is simply x square minus two is less than epsilon. ये इनइक्वालिटी है, हम जब इसे सोल्व कर लेंगे तो हमारे पास एक ओपन इंटरवल आ जाएगा, अ, जो कि टू को कंटेन करता होगा, ठीक है, और उस ओपन इंटरवल के लिए ये इनइक्वालिटी भी सेटिस्फाई हो रही होगी, ठीक है, एक्सेप्ट, पॉसिबली एट टू इटसेल्फ। अच्छा, ये बात अभी आपको मैं बताता हूँ। बहरहाल खैर इसको आपने वो, अ, प्रॉपर्टी जो होती है एब्सोल्यूट वैल्यू की उसे यूज़ करते हुए इसके थ्रू ओपन करें तो हमारे पास आ जाएगा minus epsilon is less than x square minus two is less than epsilon. ठीक हो गया, सिंपल। अब आपने दोनों तरफ टू को, बल्कि तीनों तरफ टू को ऐड कर दें, ठीक है। तो we have two minus epsilon और इसी तरह से, सॉरी थोड़ी सी मिस्टेक होगी, ये टू नहीं है, बेसिकली फोर है। This one f of x minus four है ना, इसको सोल्व करना है, तो दिस वन इज़ फोर। तो अब आपको फोर को ऐड करना पड़ेगा, four minus epsilon is less than x का square minus four plus four zero, तो सिंपली एक्स स्क्वायर बचेगा। This is less than epsilon plus four. अब आपने सिंपली इसको स्क्वायर रूट ले लें तो उससे हमारे पास आ जाएगा फोर माइनस epsilon का square root is less than x square का जो स्क्वायर रूट लेंगे ना तो वो हमारे पास आ जाएगा absolute value of x and this is less than epsilon plus four. ठीक है, चूँकि ये एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एक्स के लिए सेटिस्फाई हो रही है तो एक्स के लिए भी हो जाएगी। तो सिंपली हमारे पास जो इंटरवल बनेगा वो बनेगा फोर माइनस epsilon से फोर प्लस epsilon तक। ठीक हो गया, फोर माइनस epsilon से फोर प्लस epsilon तक। अच्छा, इसमें एक चीज़ का आपने ख्याल करना है, बल्कि हमें अज्यूम करना पड़ेगा कि आपका जो epsilon है वो इस केस में, मैं लिख देता हूँ, epsilon जो है आपका इस केस में वो लेस देन फोर होना चाहिए, क्योंकि अगर ये ग्रेटर देन फोर हो जाता है तो यहाँ से गड़बड़ करेगा, ठीक है ना। तो इसलिए आपका epsilon जो है वो लेस देन फोर होना चाहिए। तो ये बेसिकली हमारे पास इंटरवल आ गया। यहाँ पर आप इसको लिख भी सकते हैं, दिस वन, ये आपका जो पॉइंट है this is four minus epsilon, इसका स्क्वायर रूट, और इसी तरह से ये जो आपके पास है this is square root of four plus epsilon. ठीक हो गया। इस पर आप अगर फंक्शन की वैल्यू पर देखें तो कुछ लेट से यहाँ पर है, इसको हम कह देते हैं, चूँकि फंक्शन एक्स स्क्वायर है ना, तो जब स्क्वायर में वैल्यू पुट करेंगे तो आपके पास ये स्क्वायर रूट ख़त्म हो जाएगा, तो फोर माइनस epsilon सिंपल आ जाएगा। इसी तरह जब आप इस पर देखें, खैर थोड़ा फंक्शन मैंने, चलें इसको थोड़ा हम क्लोज़ करके लिख देते हैं, ओके, थोड़ा सा हम इसको मज़ीद क्लोज़ कर देते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। इस पर अब आप फंक्शन की वैल्यू ऊपर चलते जाएँ, देखें कुछ यहाँ पर, तो ये आपके पास आ जाएगी फंक्शन, चूँकि एक्स स्क्वायर है तो ये फोर प्लस epsilon आ जाएगी, ठीक है। तो बहरहाल ये हमारे पास एक ओपन इंटरवल आ गया है जो कि टू को कंटेन कर रहा है और इस इनक्वालिटी को, इस इनक्वालिटी जो है ये इस इंटरवल पर सेटिस्फाई भी हो रही है, ठीक है। टू पर सेटिस्फाई होना लाजमी नहीं है, क्योंकि टू पर हो सकता है फंक्शन ही डिफाइन ना हो, पॉसिबल है ना, तो इसलिए टू के अलावा बाकी ये ओपन इंटरवल पर इनक्वालिटी सेटिस्फाई हो रही है। तो ये हमारा स्टेप वन यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। स्टेप टू में आपने क्या करना होता है, वेल स्टेप टू की तरफ चलते हैं। Step two and final step, basically तो हमें इसमें delta की वैल्यू चाहिए ना, वही delta की वैल्यू हम स्टेप टू में फाइंड आउट करते हैं। अच्छा, लास्ट लेक्चर अगर आपको याद हो तो हमने पर्टिकुलर केस किया था ना, तो हम करते क्या थे लास्ट लेक्चर में, हम यूँ करते थे कि आपका ये जो इंटरवल आता था ना, टू से लेकर ये वाला डिस्टेंस और टू से लेकर ये आगे वाला डिस्टेंस, ठीक है, आपने ये देखना है कि इनमें से जो छोटा है ना डिस्टेंस, वो आपने delta पिक कर लेना है। दोबारा सुने, आपका टू से उससे पिछले वाला ये फोर माइनस epsilon के स्क्वायर रूट वाला इंटरवल जो डिस्टेंस होगा, और टू से लेकर फोर प्लस epsilon के स्क्वायर रूट तक का जो डिस्टेंस है, इनमें से जो छोटा है आपने उसे delta पिक करना होता है। अगर आपके पास epsilon का आपने कोई नंबर फिक्स किया हुआ है तो आपके पास कोई नंबर आ जाएगा, तो आप डायरेक्टली देख ही बता सकते हैं कि कौन सा छोटा है, ठीक है ना। मसलन मैं epsilon को यहाँ पर अगर ले लेता हूँ, वन ले लेता हूँ, मिसाल करें, मिसाल लें, तो आपका ये अंडर रूट थ्री बनेगा और ये अंडर रूट क्या बन जाएगा, फाइव बन जाएगा, ऐसे ही है ना। तो आप डायरेक्टली बता सकते हैं कि अंडर रूट थ्री छोटा है, अंडर रूट फाइव बड़ा है, तो आपको फिर delta को अंडर रूट थ्री लेना पड़ेगा। लेकिन इस मरतबा हमें चूंकि delta epsilon की वैल्यू नहीं पता, तो आप यूँ करेंगे कि delta को, मैं आपके सामने यहाँ पर एक लाइन लिखने लगा हूँ, delta को हमें पिक करना पड़ेगा minimum of, minimum of two minus four minus epsilon का square root, two minus four minus epsilon का square root comma four plus epsilon minus two, ये आगे वाला डिस्टेंस आ जाएगा, four plus epsilon minus two. अब ये दो नंबर्स हैं, कोई ना कोई आएंगे, जब भी आप epsilon की वैल्यू पुट करेंगे तो आपने इन दोनों में से जो छोटी वैल्यू होगी आपने delta को वो वाली वैल्यू असाइन करनी है, ठीक है। delta को आपने वो वाली वैल्यू असाइन करनी है जो कि इन दोनों में से छोटी होगी और वही delta की एक्चुअल वैल्यू होगी, ठीक हो गया। और उससे छोटी वैल्यूज़ भी हैं, आपको मैंने बताया ना delta यूनिक नहीं होता, आपका जो नंबर delta आता है उससे छोटी वैल्यूज़ भी वर्क करती हैं, ठीक है। तो आपको delta मैंने आपको बता दिया कि इन दोनों में से जो स्मॉलर वैल्यू होगी वो आपके पास delta की वैल्यू होगी।
उसके लिए बेसिकली आपका जो ऊपर इनक्वालिटी मैंने ऊपर लिख के आया था which is this one zero is less than x minus two is less than delta ठीक है? ये जो आपकी इनक्वालिटी है, ये ऑटोमेटिकली प्लेस कर देगी एक्स को बिटवीन दिस इंटरवल ये जो आपका इंटरवल आया था ना four minus epsilon comma four plus epsilon ठीक है? मसलन हम चलें अज्यूम कर लेते हैं अज्यूम कर लेते हैं कि ये delta की वैल्यू है ना, ये वाली छोटी आ रही है नेक्स्ट वाली। तो आपका फिर इंटरवल कुछ इस तरह से उसके अंदर प्लेस हो जाएगा, कुछ इस तरह से, ठीक है? और अब आप बेसिकली ये delta की वैल्यू होगी epsilon की वैल्यू वाई एक्सिस पर होती है वर्टिकल एक्सिस पर होती है। तो आप जैसे जैसे epsilon को श्रिंक मतलब छोटी करते जाएंगे वैल्यूज़ आपका ये इंटरवल भी उसके मुताबिक श्रिंक होता जाएगा, ठीक है? जैसे जैसे आपकी epsilon क्लोज करते जाएंगे फॉर एग्जांपल कुछ इस तरह से तो ये इंटरवल जो आपको नज़र आ रहा है एक्स एक्सिस पर टू को कंटेन करने वाला ये भी श्रिंक होता जाएगा। तो epsilon बेसिकली जो आपका delta है वो बेसिकली epsilon पर डिपेंड कर रहा होता है। epsilon को आप दूर करते जाएंगे तो ये बड़ा होता जाएगा, करीब करते जाएंगे तो ये इंटरवल छोटा होता रहेगा। ठीक हो गया ना? अच्छा ये केस जो था, ये था four epsilon is less than four ये भी आपने ख्याल करना है। ये अभी तक हमने जितना काम किया है delta की जो हमने वैल्यू पिक की है, वो थी epsilon लेस देन फोर के लिए। अगर आप epsilon ग्रेटर देन फोर करते हैं तो क्या होगा? उसके लिए भी हम ज़रा क्विकली देख लेते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ if our epsilon is greater or equal to four yes greater or equal to four ठीक है? तो उस केस में आपके पास जो डिस्टेंस होगा, देखिए ना, उसमें आपके पास इंटरवल बेसिकली क्या बनेगा? फोर माइनस epsilon वाला तो वैसे ही ख़त्म हो जाएगा ना, चूँकि हमने epsilon को ग्रेटर देन फोर ले लिया या इक्वल टू फोर ले लिया, ठीक है? तो आपके पास जो बेसिकली इंटरवल बनेगा वो बन जाएगा ग्रेटर देन फोर के लिए ज़ीरो से लेकर फोर प्लस epsilon तक। क्या बन जाएगा? सॉरी ज़ीरो से लेकर फोर प्लस epsilon तक, ठीक है? तो इस केस में फिर आपको क्या लेना पड़ेगा? Delta को। इस केस में फिर हमें delta को पिक करना पड़ेगा। वंस अगेन मिनिमम ऑफ, अब आपने चूँकि ज़ीरो से फोर प्लस epsilon ले रहे हैं तो आपको मिनिमम लेना पड़ेगा एक तो टू में से और उसके अलावा four plus epsilon minus two, ठीक है? सिंपली लिख देता हूँ यहाँ पर मैं। अगर आपका टू छोटा है तो टू ले लें। अगर आपकी किसी epsilon की वैल्यू के लिए four plus epsilon minus two इन दोनों में से जो छोटी वैल्यू आएगी आप उसे लेंगे, ठीक है ना। ये कब होगा, जब आपका epsilon greater or equal to four हो जाएगा, तो आपका जो इंटरवल है वो आ, इस इंटरवल की बजाय ये फोर माइनस epsilon से फोर प्लस epsilon की बजाय बन जाएगा ज़ीरो से लेकर फोर प्लस epsilon, ठीक है ना। तो इसलिए फिर हमें इस केस में, चूँकि वो वाला पार्ट ख़त्म हो चुका है, ये वाला, इसको हमने ज़ीरो कर दिया क्योंकि हम ये बेसिकली डिफाइन ही ना होगा ग्रेटर देन फोर के लिए, तो आपका जो delta है वो सिंपली टू और four plus epsilon minus two में से आपको पिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमने जनरल केस कर दिया। अब आप अगर epsilon की कोई भी वैल्यू पकड़ते हैं, कोई भी वैल्यू लेते हैं, उसे सिंपल आपने आपने वो देखनी है वैल्यू, अगर तो वो ग्रेटर देन फोर है तो इसमें पुट कर दें, delta आ जाएगा, अगर वो लेस देन फोर है तो इसमें पुट कर दें, आपके पास उसके मुताबिक delta आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका proof कंप्लीट हो गया। अच्छा, आपको मैंने बात बताई थी ना स्टार्ट में भी जब हमने डेफिनेशन पढ़ी थी कि ये डेफिनेशन आपको ये तो नहीं बता सकती कि कैसे आपने लिमिट एवेल्यूएट करनी है, लेकिन जब आप लिमिट एवेल्यूएट करते हैं तो आपको वेरीफाई ज़रूर कर देती है, और इसका काम भी एक्चुअली इस डेफिनेशन का यही है। ठीक हो गया। तो मेरे ख्याल में फिर आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम वन साइडेड लिमिट के कॉन्सेप्ट को देखेंगे, ठीक है। बाकी मज़ीद अगर आप इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस करने करना चाहते हैं तो वो आप अपनी एक्सरसाइज जो है वो 2.3 उसमें से देख सकते हैं। थॉमस कैलकुलस का 14 एडिशन हम यूज़ कर रहे हैं, और I think thank you very much.